हाय गाइस, मेरा नाम फरहीन है और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल ADITYAPURAM. आज हम जानेंगे InputDevice और outputdevice के बारे में। हम आपको बताएंगे computer में InputDevice और outputdevice क्या होता है। तो पहली सबसे बात फर्स्ट ऑफ ऑल ये है कि पहले हम InputDevice के बारे में जानेंगे, ठीक है। आइए इसके बारे में जानते हैं, InputDevice के बारे में। तो हमारा InputDevice हम उसे कहते हैं कि अगर हम कोई चीज़ में InputDevice ये निवेश करते हैं तो then हम उसे InputDevice कहते हैं। बट इसी प्रकार से computer में भी एक InputDevice होता है। तो computer में क्या होता है उसको हम जानेंगे। तो computer में किसी संसाधन के डाटा को या इंफॉर्मेशन को हम ऐड करते हैं या दिखाते हैं तो then उसे हम InputDevice कहते हैं। बारे में तो पहले जानते हैं InputDevice क्या है। InputDevice हमारा वो है जैसे कि हम अगर कोई भी चीज़ में निवेश करते हैं तो उसे हम InputDevice करते हैं। उसी प्रकार हमारा computer का सारा संसाधन, डाटा, इंफॉर्मेशन जो हमारा ऐड होता है उसे हम InputDevice कहते हैं, ठीक है। अब हम ये जानते हैं कि outputdevice क्या है। outputdevice हमारा वह डिवाइस है जिसकी हम हार्ड कॉपी या प्रिंटर या सॉफ्ट कॉपी हमारा मॉनिटर दिखलाता है, उसे हम outputdevice कहते हैं, ठीक है। तो अब हम ये जानेंगे कि InputDevice के कितने एग्जाम्पल होते हैं। तो हम आपको ये बताएंगे कि InputDevice में कितने एग्जाम्पल है। पहला हमारा रहेगा InputDevice में हमारा आता है camera, joystick, microphone, microphone, scanner, ये हमारा InputDevice रहता है, ठीक है। अब हम जानेंगे कि outputdevice में कितने नाम होते हैं, InputDevice का क्या-क्या काम है, तो हम ये जानेंगे। तो outputdevice में हमारा आ जाएगा मॉनिटर, स्पीकर, प्रिंटर, ईटीसी, ये सब हमारा outputdevice में आता है जो कि हम इसका वर्क करते हैं। outputdevice अगर जैसे कि अगर हमको कोई चीज़ का या प्रिंट निकालना हो या कुछ भी करना हो तो हम उसमें जाके अपने पहले, पहले InputDevice में जाएंगे, फिर outputdevice को हम बाहर निकालेंगे, फिर उसको हम अपना प्रिंट कर लेंगे, तो उसे हम outputdevice कहते हैं, ठीक है। यहाँ तक हम समझ गए, यहाँ तक आप लोग सब समझ गए, ओके, thank you. तो आज का वीडियो यही समाप्त करते हैं, जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में। तो अगर आप इस वीडियो पे नए हैं तो सबसे ज़्यादा, हद से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप इस यूट्यूब पे चैनल पे नए आए हैं तो आप ADITYAPURAM को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, ठीक है। Thank you, जय हिंद।
तो computer एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, ठीक है, और computer एक टेक्नोलॉजी जैसे कि हम हर से हर जगह यूज़ कर सकते हैं, शहर हो गांव हो, आप देख सकते हो कि वो हर जगह यूज़ होता है। जैसे बिजली बिल हम computer से भर सकते हैं, हम लोग गेम खेल सकते हैं, बच्चे computer से गेम खेल सकते हैं। टोटल चीज़ हमारा computer पे वर्क हो सकता है। computer हमारा मॉल में यूज़ होता है, computer हमारा हॉस्पिटल में यूज़ हो सकता है। हॉस्पिटल में किस लिए यूज़ होता हो सकता है? बिलिंग के लिए, जो हॉस्पिटल में आम तौर पर सब यूज़ करते हैं बिलिंग वगैरह के लिए। रिसेप्शन पे यूज़ होता है computer, स्कूल में यूज़ होता है, रेलवे स्टेशन पे किस लिए यूज़ होता है computer, टिकट काउंटर, टिकट कर सकते हैं, ऑनलाइन टिकट काट सकते हैं हम computer से, हम वीडियो कॉल कर सकते हैं computer से, हम अपने computer में एडिटिंग वीडियो सब कुछ कर सकते हैं, एम एस वर्ड पे काम कर सकते हैं, उस पर लेटर बना सकते हैं, और हमारा एक्सेल पे हम अपना एक्सेल सीट बना सकते हैं, एक्सेल पे रिजल्ट बना सकते हैं, एम एस वर्ड पे हम अपना सब कुछ डाटा वगैरह रिज्यूम वगैरह ये भी बना सकते हैं। देन हम अपना पावर पॉइंट पे हम कोई भी प्री, प्रीसेंटेशन बना सकते हैं या कुछ भी दिखा सकते हैं। अब और फिर हम ये जानेंगे कि एडोब फोटोशॉप में क्या बनता है, उसमें हम अपना फ़ोटो एडिटिंग कर सकते हैं, अच्छा फ़ोटो दिखा सकते हैं, कुछ भी हम कर सकते हैं। तो ये सब सारे काम हमारे computer में होता है जिसे कि एक इंसान ने बनाया। Then is a tech, then is a technology. Okay, तो computer एक इलेक्ट्रॉनिक, हम इतना ही समझेंगे। अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई, अगर आप, अगर आप पहली बार इस यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। आपका बहुत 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 हमारे पर ये रहेगा, क्या बोलते हैं उसको, हेलो, स्टार्ट है?
स्टार्ट है।